नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है oppo f11 Pro और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने मोबाइल में यहाँ पे fingerprint lock kaise सेट कर सकते हैं। तो fingerprint lock सेट करने के लिए आपको यहाँ पे चले जाना है सेटिंग पे, और सेटिंग पे जाने के बाद आप ऐसे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको fingerprint फेस एंड पासवर्ड का ऑप्शन देखने को मिलता है। आपको इस पर क्लिक कर लेना है और इसके बाद यहाँ पे मैंने लॉक स्क्रीन ऑलरेडी लगा रखा है, तो यहाँ पे आपको ऐड fingerprint पे क्लिक करना है और इसके बाद यहाँ पे जो भी पिन पैटर्न पासवर्ड आपने सेट कर रखा है वो आप यहाँ पे ड्रॉ कर देंगे। और इसके बाद यहाँ पे बैक साइड में आपको fingerprint का ऑप्शन देखने को मिलता है। आप यहाँ पे कोई सी भी फिंगर ऐसे टच करके लगा लेंगे इस टाइप से, और इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। और इसके बाद दोबारा से आपको ऐसे फिंगर लगानी है और इसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं fingerprint आपका ऐड हो चुका है, क्योंकि यहाँ पे आपको डिलीट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। और इसके बाद अगर आपको एक और फिंगर ऐड करनी है तो ऐड अ फिंगर पे क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पे जब आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको ऐप लॉक के लिए भी fingerprint का ऑप्शन देखने को मिलता है। अगर ऐप लॉक के लिए भी fingerprint यूज़ करना चाहते हैं तो इसे ऑन कर लेंगे, और अगर आपने फ़ोटो वगैरह हाइड कर रखी है तो प्राइवेट सेफ को भी आप ऑन कर लेंगे। तो यहाँ पे आप इन दोनों पर्पज़ के लिए भी अपना fingerprint यूज़ कर सकते हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पे fingerprint सेट कर सकते हैं। तो आई होप गाइस ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी टाइप के और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।